सो लास्ट लेक्चर में हमने क्वेश्चन नंबर 18 तक कंप्लीट कर लिया था। अब हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 19 से। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 19 में क्या कहा गया है, write the zeros of the quadratic polynomial f x is equal to six x square minus three. जब भी आपके पास कोई ऐसा polynomial हो, मतलब f x is equal to कितना दे दिया गया है यहाँ पर, six x square minus three. अगर आपके पास कोई भी ऐसा क्वाड्रेटिक polynomial हो जिसके अंदर तीन टर्म्स ना हो तो उसको आप कैसे करेंगे सॉल्व, क्योंकि नॉर्मली हमने जितने भी क्वाड्रेटिक polynomial थे इससे पहले जितने क्वेश्चन थे उसमें तीन ही टर्म थे, लेकिन यहाँ पर तो दो टर्म्स हैं। तो देखिए इसको सॉल्व करके देखते हैं, आपको आइडिया लग जाएगा। यहाँ पर आप थ्री कॉमन ले सकते हैं, तो यहाँ पर आ गया हमारे पास थ्री कॉमन, तो बचेगा कितना, एक्स स्क्वायर माइनस कितना, two x square minus one. ठीक है, अब होता क्या है कि अगर आप इसको नोटिस करें तो ये तो हो गया भाई, इसको हम ऐसा लिख सकते हैं रूट टू एक्स का होल स्क्वायर, और इसको हम लिख सकते हैं वन को माइनस का वन स्क्वायर, वन का भी हमने स्क्वायर लिख दिया। तो तुम देखोगे कि इसके अंदर हमने इसको a square minus b square के टर्म्स में कन्वर्ट किया है। हमने पूरी कोशिश करी है कि a square minus b square के फॉर्म में आ जाए। क्यों? क्योंकि हम इससे क्या कर सकते हैं, इसको अलग अलग स्प्लिट कर सकते हैं दो पार्ट में। ठीक है, तो जैसे ए माइनस बी और ए प्लस बी था, तो उसी तरीके से हम इसको भी कर देंगे, root two x minus one multiplied by root two x plus one, तो ये स्प्लिट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर ये आपके फैक्टर है और ये भी आपका फैक्टर है, मतलब इस polynomial के हमारे पास दो फैक्टर आ चुके हैं। अगर इन दोनों फैक्टर को हम जीरो से इक्वेट करेंगे तो हम ये बोल सकते हैं ना कि यहाँ पर हमारे पास जीरोस आ जाएंगे। तो इस केस में आप देखिए root two minus root two x minus one is equal to zero, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, वन बाय रूट टू। और यहाँ से अगर आप इक्वेट करके देखेंगे तो root two x plus one is equal to zero, तो यहाँ से कितना आया, root two x is equal to minus one, then x is equal to minus one by root two. ये आंसर आया, एक ये आ गया और एक ये आंसर। ये दोनों आंसर आपको क्लियर हो गए कि किस तरीके से ये दोनों आंसर आएंगे हमें। अब देखिए यहाँ पर आपके पास कहा क्या गया था, write the zeros of the polynomial. तो सो बेसिकली हमारे जीरोस आ चुके हैं, अब हमें और कुछ निकालने की जरूरत नहीं है। अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी के अंदर क्या कहा गया है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में कहा गया write the zeros of the quadratic polynomial. यहाँ पर हमारे पास क्वाड्रेटिक polynomial कुछ इस तरीके से दिया गया है, four root three plus five x minus two root three. ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है क्योंकि इसके अंदर क्या है कि आपके पास जो टर्म्स हैं, जो polynomial के जो कोफिशिएंट्स हैं वो भी रूट के फॉर्म में है। Four root three x square plus five x minus two root three. ठीक है, अब आपको करना क्या है कि आपको ऐसे दो नंबर निकालने हैं जिनका सम क्या होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर तीन टर्म्स हैं, इसको हम मिडिल टर्म स्प्लिटिंग मेथड से कर सकते हैं। तो ऐसे दो नंबर देखिए कि जिनका सम कितना होना चाहिए इस मिडिल टर्म के बराबर, इसका मतलब फिफ्थ फाइव के बराबर होना चाहिए। और साथ में ऐसे दो टर्म होने चाहिए हमारे पास जिनका प्रोडक्ट इन दोनों टर्म्स के प्रोडक्ट के इक्वल होना चाहिए, that is four root three multiplied by two root three, और टू रूट थ्री भी नहीं, माइनस का two root three, that is four into two हो जाएगा eight, root three into root three हो जाएगा थ्री, और ये माइनस का eight into three that is minus twenty four. ये है। अब हमें ऐसे दो नंबर चाहिए जिनका प्रोडक्ट तो माइनस ट्वेंटी फोर हो और सम हो फाइव। ऐसे कौन से दो नंबर हो सकते हैं? देखिए अगर आप ट्वेंटी फोर के फैक्टर्स ढूँढने जाएंगे तो आपके पास ट्वेंटी फोर के फैक्टर क्या हो गए, एक तो हो गया टू इंटू ट्वेल्व, लेकिन इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो तो फाइव आएगा नहीं, ठीक है। एक आपके पास फैक्टर क्या हो गया, थ्री इंटू एट करके देखिए, ये फैक्टर प्रॉपर है क्योंकि एट माइनस थ्री कितना हो सकता है, फाइव हो सकता है ना। तो हम ये बोल सकते हैं कि एक अगर हम प्लस का एट ले लेते हैं और माइनस का थ्री ले लेते हैं तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा कि इन दोनों का सम करेंगे तो फाइव आ जाएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस ट्वेंटी फोर आ जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि इसको अगर हम प्लस एट और माइनस का थ्री एक्स इस फॉर्म में अगर स्प्लिट करते हैं तो क्वेश्चन हो जाएगा। इतना क्लियर हुआ। अब देखिए इन दोनों के बीच में हमारे पास क्या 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 कॉमन आ सकता है, फोर दोनों में कॉमन आ सकता है, एक्स दोनों में कॉमन आ सकता है। तो इसका मतलब ये है कि फोर और एक्स अगर आप कॉमन लेंगे तो बचेगा क्या, यहाँ पर हो जाएगा रूट थ्री और यहाँ पर हमने एक एक्स बाहर लिया था तो बाकी का एक्स बचा। इस केस में हमने क्या करा, फोर कॉमन ले लिया, साथ में एक्स भी कॉमन ले लिया, तो फोर अगर इसमें से आप कॉमन लेंगे तो बचेगा टू। इस केस में आप देखिए यहाँ पर आप माइनस का कॉमन ले सकते हैं, साथ में माइनस के साथ साथ ना अगर आप देखेंगे तो रूट थ्री भी कॉमन ले सकते हैं। अब रूट थ्री कैसे कॉमन ले सकते हैं, जैसे आपने रूट थ्री कॉमन लिया तो इधर क्या बचेगा, पहले तो हम इसको लिख देते हैं टू, लेकिन इस केस में क्या बचेगा, एक्स तो बचेगा ही बचेगा, उसके साथ साथ आपके पास, क्योंकि अगर आप थ्री को देखें तो ये रूट थ्री का स्क्वायर होता है, मतलब root three into root three, तो इसमें से आपने एक रूट थ्री बाहर ले लिया है तो बाकी का एक रूट थ्री तो अभी भी अंदर बचा है, तो ये हो गया रूट थ्री एक्स। तो यहाँ पर root three x plus two, root three x plus two दोनों में कॉमन आ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं root three x plus two multiplied by जो रिमेनिंग टर्म है, इस केस में रिमेनिंग टर्म है फोर एक्स और इस केस में रिमेनिंग टर्म है माइनस का रूट थ्री। इतना हो गया। इसको हम अगर जीरो से इक्वेट करके देखें तो हमारे पास जीरोस आ जाएंगे। तो अगर इस टर्म को आप जीरो से इक्वेट करेंगे तो आपके पास एक्स की वैल्यू क्या आनी चाहिए, इसको अगर आप जीरो से इक्वेट करेंगे तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू आएगी माइनस का टू बाय रूट थ्री, और इसको अगर आप जीरो से इक्वेट करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा रूट थ्री बाय फोर। तो ये दोनों हमारे आंसर हो गए। तो इसका मतलब हमारे जो जीरोज़ हैं वो minus two by root three और साथ में रूट थ्री बाय फोर है। These are the zeros of this polynomial. इतना क्लियर हो गया कि किस तरीके से हमें इस टाइप के polynomial को सॉल्व करना है। तो अभी तक हमने ये देख लिया कि अगर हमारे पास दो टर्म है तो उनको कैसे सॉल्व करेंगे, और अगर हमारे पास तीन टर्म है लेकिन कोफिशिएंट्स एक मतलब इरेशनल टर्म के फॉर्म में है तो हम उसको कैसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में क्या कहा गया है, ट्वेंटी वन में कहा गया है if alpha and beta are the zeros of this polynomial f x is equal to x square minus five x plus k such that alpha minus beta is equal to one, find out the value of k. यह बहुत बढ़िया क्वेश्चन है क्योंकि इसके अंदर मतलब ये है कि अगर आपके पास थोड़ा सा बेसिक नॉलेज होगी तो आप इसको कर सकते हैं। बस इसमें एक चीज़ है कि यहाँ पर इन्होंने अल्फ़ा प्लस बीटा नहीं अल्फ़ा माइनस बीटा दिया है, alpha alpha minus beta is equal to one दिया गया है और पूछा गया है के की वैल्यू बताइए। देखिए अल्फ़ा माइनस बीटा अगर वन दे दिया गया तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं ना, alpha minus beta is equal to one. दोनों तरफ आप स्क्वायर करके देखिए, दोनों तरफ जैसे आप स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा alpha square plus beta square minus two into alpha beta is equal to one.
लेकिन पॉइंट ये है ना कि हमारे पास तो भाई अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू होती है which is minus का बी बाई ए, तो ये हो जाएगा minus minus five by one that is plus का फाइव। तो अल्फा प्लस बीटा तो हमारे पास है प्लस का फाइव, साथ में अल्फा इंटू बीटा भी है k by one which is k, ये दोनों टर्म तो हैं हमारे पास, लेकिन फिर भी हमारे पास अल्फा प्लस बीटा तो यहाँ पर क्रिएट ही नहीं हो रहा है। तो हम उसको क्रिएट कैसे करेंगे? तो करना क्या है आपको कि अल्फा प्लस बीटा स्क्वायर बनाने के लिए इधर आप ऐड कर दीजिए टू अल्फा बीटा, जैसे आपने ऐड किया तो यहाँ पर सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो पूरा टर्म है इसको आप देखेंगे तो ये हो जाएगा अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर, और यहाँ पर कितना हो गया minus two alpha beta minus two alpha beta, तो ये हो जाएगा माइनस का four alpha beta is equal to one हो गया। अब यहाँ पर हम अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू पुट कर सकते हैं which is five, five का स्क्वायर हो गया minus four into alpha into beta कितना था k is equal to one, ये हो गया twenty five minus four k is equal to one, one को आप इधर शिफ्ट कर दीजिए कर दीजिए फोर को एक उस तरफ शिफ्ट कर दीजिए, तो twenty five minus one is equal to कितना हो जाएगा प्लस का फोर के, ठीक है। तो ये हो गया twenty five is equal to four, twenty four is equal to four k, ये फोर इससे कैंसिल आउट हो जाएगा तो बचेगा सिक्स, तो यहाँ पर के की वैल्यू कितनी आ गई सिक्स। ये आंसर है। इतना क्लियर हो गया कि किस तरीके से हमें इसको सॉल्व करना है। तो अगर आपको ये क्लियर हो गया है तो हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे आ जाते हैं। ट्वेंटी टू में क्या दिया गया है, if alpha and beta are the zeros of this polynomial, polynomial है हमारे पास six x square plus x minus two, find out the values of alpha by beta plus beta by alpha. तो यहाँ पर हमारे पास अल्फा बाय बीटा और बीटा बाय अल्फा की वैल्यू निकालनी है हमें। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू के अंदर, इसके अंदर भी वही चीज़ है, मतलब आपको एक काम करिए, पहले मैं polynomial लिख के दे देता हूँ फिर उसके बाद सॉल्व करते हैं। ये कितना हो गया six x square plus x minus two. यहाँ पर कहा गया है कि हमारे पास अल्फ़ा और बीटा इसके ज़ीरोज़ हैं और हमें क्या करना है, alpha by beta plus beta by alpha, इसकी वैल्यू निकालनी है, ठीक है, कि इसकी वैल्यू कितनी होगी। चलिए सॉल्व करके देखते हैं। जैसे ही आप सॉल्व करने जाएंगे तो आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, alpha by beta plus beta by alpha, आप इसमें एलसीएम ले सकते हैं। एलसीएम जैसे आप लेंगे तो ये हो जाएगा अल्फा बीटा और ये हो जाएगा alpha square plus beta square. इतना क्लियर है। अब यहाँ पर जैसे मैंने लास्ट वाले क्वेश्चन में कहा था कि इधर हमारे पास alpha alpha square plus beta square है, लेकिन अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर या अल्फा प्लस बीटा ऐसा कुछ तो नहीं आ रहा है ना। तो हम क्या करेंगे, इधर से इधर पे भी टू इंटू अल्फा बीटा से ऐड करेंगे। अगर हमने यहाँ पर ऐड किया है तो इसे सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा हमें, टू अल्फा बीटा से हमने सब्ट्रैक्ट भी कर दिया। अब ये जो पूरा टर्म है, ये पूरा टर्म क्या है, ये हो जाएगा अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta divided by alpha beta, ठीक है। अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर कितना है, अब देखिए अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी है यहाँ पर, अल्फा प्लस बीटा अगर आप देखेंगे तो वो माइनस का बी बाई ए होता है, तो यहाँ पर क्या हो गया, बी की वैल्यू कितनी है प्लस वन, तो ये हो जाएगा माइनस का one by six alpha plus beta. अब यहाँ पर अल्फा इंटू बीटा कितना होगा, which is minus का टू बाई सिक्स, क्योंकि ये सी बाई ए होता है, तो यहाँ पर ये आंसर आ गया माइनस का वन बाई थ्री। ये माइनस वन बाई थ्री है, ये माइनस वन बाई सिक्स है, तो इसको आप लिख सकते हैं माइनस वन बाई सिक्स का whole square minus two into minus one by three divided by alpha into beta की वैल्यू कितनी थी, माइनस वन बाई थ्री, ये हो गया, इतना क्लियर है। अब आप इसका स्क्वायर करेंगे तो माइनस का स्क्वायर करेंगे तो प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पर ये हो जाएगा one by thirty six and this one is minus minus कितना हो गया प्लस, और ये हो गया टू बाई थ्री, और ये कितना हो गया माइनस का वन बाई थ्री। अब इसमें आप देखिए कि अगर आप एलसीएम लेके देखेंगे तो ये कितना हो गया, ये हो गया थर्टी सिक्स, ठीक है, और ये हो गया वन, और ये कितना हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर थ्री को अगर आपको थर्टी सिक्स बनाना है तो ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो डिनोमिनेटर से में अगर आपने ट्वेल्व से कराया मल्टीप्लाई तो न्यूमरेटर में भी करना पड़ेगा, तो ये कितना हो जाएगा twelve into two that is twenty four, और ये हो गया माइनस का वन बाई थ्री। तो यहाँ पर हम इसको बोल सकते हैं twenty five by thirty six and then minus का वन बाई थ्री। और हम जानते हैं कि डिनोमिनेटर के डिनोमिनेटर में कोई टर्म आता है तो ये ऊपर ही शिफ्ट हो जाएगा। आप देखिए अगर ये डिनोमिनेटर में, उसके भी डिनोमिनेटर में कोई टर्म आ रहा है तो ये ऊपर ही शिफ्ट हो जाएगा और ये यहाँ पर नीचे आ जाएगा। तो इसको आप इस तरीके से लिख सकते हैं twenty five by thirty six and this one is minus one, और ये थ्री ऊपर चला गया, ठीक है। ये थ्री इससे कैंसिल आउट होगा तो बचेगा ट्वेल्व, तो ये हो गया ट्वेंटी फाइव बाई ट्वेल्व, और यहाँ पर माइनस था तो ये माइनस यहाँ पर आ गया, तो ये है हमारा आंसर। इतना क्लियर हो गया कि किस तरीके से इसको सॉल्व करना है। तो ओवरऑल जो इसका आंसर है, जो ये हमारे पास टर्म है, इसका आंसर है minus twenty five by minus twenty five divided by twelve, ये इसका आंसर है। ये पार्ट क्लियर हो गया कि किस तरीके से हमें इसको सॉल्व करना है। बस यही है कि इसके अंदर वही चीज़ है, जितने भी आप polynomials की बात देखेंगे ना, जब जीरो से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे तो हर बार ऐसा होगा कि आपको अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा यही टर्म्स बनानी है और उसके बाद उनकी वैल्यू को रिप्लेस करना है और कुछ नहीं करना है, ठीक है। अब हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में भी आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में क्या दिया गया है, इसमें भी कुछ ऐसा ही है, इसमें तो खैर डायरेक्ट दे दिया गया उन्होंने। If alpha plus beta are the zeros of the alpha and beta are the zeros of this polynomial, polynomial क्या है हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में, polynomial है हमारे पास five x square minus seven x plus one, और ये कहा गया है कि फाइंड द वैल्यू ऑफ, अच्छा यहाँ पर हमारे पास L one by alpha one by beta की वैल्यू निकालनी है और और कहा गया है कि यहाँ पर अल्फा और बीटा इसके जीरोज़ हैं, तो आपके पास one by alpha plus one by beta की वैल्यू क्या होनी चाहिए। फिर से हम इसी को इस तरीके से सॉल्व करके देखते हैं, one by alpha plus one by beta को हम क्या बोल सकते हैं, जैसे ही आप एलसीएम लेंगे तो इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो अल्फा इंटू बीटा हो गया और ऊपर कितना आ जाएगा beta plus alpha, which is alpha plus beta divided by alpha into beta. अब आप देखिए अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, माइनस का बी बाई ए, और ये कितना होता है सी बाई ए, ए से ए कैंसिल आउट हो गया, बचा कितना माइनस का बी बाई सी। अब बी की वैल्यू कितनी है, बी की वैल्यू है माइनस, बी की वैल्यू होगी माइनस का सेवन, और सी कितना है, सी है वन, तो ये हो गया एक्चुअली में प्लस का seven by one which is seven only. तो ये आंसर है, इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आंसर कितना हो गया सेवन, ये पार्ट क्लियर हो गया। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री भी हो गया हमारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखिए, इसके अंदर कहा गया है if alpha and beta are the zeros of the polynomial find out the value of this one, this term.
अब एक चीज़ बताइए कि अगर आपके पास 24 में इस तरीके से दिया गया है कि हमारे पास ये polynomial है f x is equal to x square plus x minus two, ठीक है, और साथ में हमारे पास क्या है कि अल्फा बीटा इसके जीरोज़ हैं, तो आप बोल सकते हैं ना कि यहाँ पर अल्फा प्लस बीटा कितना होना चाहिए, माइनस बी बाई ए। तो यहाँ पर बी की वैल्यू वन है, तो ये हो गया माइनस का वन डिवाइडेड बाई ए कितना हो गया वन, तो ये हो गया minus one. Alpha into beta कितना होगा, ये हो जाएगा I think यहाँ पर अगर अल्फा इंटू बीटा है ना तो यहाँ पर ये होना चाहिए माइनस का two by one, that is minus two. तो अल्फा इंटू बीटा और अल्फा प्लस बीटा ये दोनों हो चुके हैं, दोनों आ चुके हैं हमारे पास। अब हमें करना क्या है कि पूछा गया है कि हमसे यहाँ पर one by alpha minus one by beta, इसकी वैल्यू आप बताइए कितनी होगी। इसका अगर आप एलसीएम लेके देखेंगे तो ये हो जाएगा अल्फा इंटू बीटा, ये हो गया बीटा माइनस अल्फा, ठीक है। अब यहाँ पर आप सोचिए कि बीटा माइनस अल्फा है और हमें क्या चाहिए अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर, तो इसको हम कैसे बनाएं। तो इसको इसको अगर आप सॉल्व करना चाहते हैं तो आप इस तरीके से बोल सकते हैं ना, जैसे आपके पास एक टर्म होता है एक्स, अगर आपको इसका स्क्वायर करना है तो आप क्या करेंगे, इसका स्क्वायर भी कर दीजिए साथ में रूट भी ले लीजिए, तो दोनों चीज़ें हो गई, ठीक है, क्योंकि आप इसी को क्या बोल सकते हैं, एक्स बोल सकते हैं। तो हमने क्या करा, बीटा माइनस अल्फा को इस तरीके से लिख दिया, बीटा माइनस अल्फा का स्क्वायर साथ में उसका रूट भी लिख दिया, ठीक है, और यहाँ पर नीचे हो गया ये अल्फा इंटू बीटा, और ये कितना हो गया, ये हो गया beta square plus alpha square minus two into alpha into beta, और ये कितना हो गया अल्फा इंटू बीटा। अब आप देखिए अभी भी आपने अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर बनाया नहीं है, तो यहाँ पर आपको करना क्या है कि इसके अंदर अगर आपको अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर बनाना है तो इसके अंदर आपको ऐड करना पड़ेगा टू अल्फा बीटा, लेकिन उसके साथ साथ अगर आप ये टर्म ऐड करेंगे तो आपको सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा इतना ही, टू इंटू अल्फा बीटा। तो इसका मतलब ये है कि ये जो पूरा पार्ट है ये तो हो जाएगा अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर, ठीक है, और ये पार्ट कितना है minus two alpha beta minus two alpha beta, that is minus four alpha beta whole divided by alpha into beta, ये हम बोल सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर कितना था, अल्फा प्लस बीटा है माइनस वन, तो ये हम बोल देंगे कि यहाँ पर इसकी वैल्यू होगी माइनस वन का स्क्वायर। ये कितना है four alpha into beta, alpha into beta कितना था माइनस टू, तो इसको हम बोल सकते हैं four into minus two whole divided by यहाँ पर अल्फा इंटू बीटा कितना था माइनस टू। इतना क्लियर हो गया, तो ये डिनोमिनेटर में माइनस टू आ चुका है। अब इसको सॉल्व करके देखते हैं, नेक्स्ट पेज पे इसको सॉल्व करके देखते हैं। तो ये कितना था, पहले मैं एज इट इज़ लिख देता हूँ जो हमारे पास टर्म थी, माइनस वन का स्क्वायर और साथ में ये था माइनस का four into minus two whole divided by minus two, ठीक है। माइनस वन का स्क्वायर कितना होता है, वन होता है, साथ में minus four into minus two कितना हो जाएगा, प्लस का एट, होल डिवाइडेड बाय कितना हो गया माइनस का two, one one plus eight कितना हो गया नाइन हो गया, तो root over nine divided by minus two, तो ये कितना हो गया, ये हो गया three divided by minus two की जगह हमने बस यहाँ पर टू लिख दिया और माइनस यहाँ पर आ गया न्यूमरेटर में, तो ये हो गया माइनस थ्री बाई टू। तो ओवरऑल आंसर जो इस क्वेश्चन का है वो हमारा माइनस का थ्री बाई टू है। इतना क्लियर हो गया कि किस तरीके से हमें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर निकालना था। तो ट्वेंटी फाइव में भी ज़्यादा कुछ है नहीं, बस इसके अंदर क्या कहा गया है, if the zeros of this polynomial are this one, this one and this one, find out the values of a and b. I think ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है, पता नहीं मुझे लग रहा है कि क्वेश्चन नहीं, इसके जैसा क्वेश्चन आया था क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में दिया गया था। अब हमें क्या कहा गया है, बस इसमें डिजिट्स चेंज कर दी गई हैं, अदरवाइज इसमें कहा गया है कि हमारे पास एक polynomial है f x is equal to x cube minus three x square, साथ में ये है प्लस का एक्स प्लस का वन, और कहा गया है कि इसके जो जीरोज़ हैं वो हैं ए माइनस बी, उसके साथ साथ ए और साथ में ए प्लस बी। और इसमें पूछा गया है कि भाई अगर ये तीनों जीरोज़ हैं तो हमें ए और बी की वैल्यू निकालनी है। एक चीज़ इसमें देखिएगा कि अगर आपके पास तीन जीरोज़ इस तरीके से हैं तो आप ये बोल सकते हैं ना कि सम ऑफ द जीरोज़ क्या होगा, सम ऑफ द जीरोज़ हो जाएगा ये। जब हम बात करते हैं सपोज ये अल्फ़ा होता हमारे पास और ये बीटा होता और ये हमारे पास गामा होता, तो हम क्या बोलते हैं alpha plus beta plus gamma, इसकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए थी, माइनस का बी बाई ए, यही होता है। तो यहाँ पर बी कितना है माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा minus of minus three divided by a कितना हो गया वन, और alpha plus beta plus gamma कितना हो गया a minus b plus a plus a plus b. तो इसका मतलब ये a minus b plus a plus a plus b, अगर आप इसमें देखेंगे तो बी से बी कैंसिल आउट हो गया और यहाँ पर कितना हो गया थ्री, वो भी प्लस का क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। A plus a plus a मतलब ये हो गया three a is equal to three. तो यहाँ से आपके पास ए की वैल्यू कितनी आई, ए की वैल्यू आ चुकी है आपके पास वन। ए की वैल्यू आने के बाद आप बी की वैल्यू तो ऑटोमेटिकली निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे आप, यहाँ पर आपको करना क्या है, जैसे ही तीन रूट्स होते हैं उनका प्रोडक्ट का प्रोडक्ट क्या होता है, जब भी आपके पास क्यूबिक इक्वेशन होती है तो उसके अंदर तीन रूट्स का जो मल्टीप्लिकेशन होता है वो कितना होता है, वो होता है माइनस का डी बाई ए, यही होता है। तो यहाँ पर डी कितना है, ये है वन, तो ये हो जाएगा माइनस का one by one, that is minus one. तो alpha into beta into into gamma हमें यही करना है। तो ये अल्फा की वैल्यू कितनी होगी वन माइनस बी, क्योंकि ए की जगह हम लिख सकते हैं ना वन, तो ये वन माइनस बी हो गया, और ए कितना हो जाएगा वन मल्टीप्लाइड बाई ये कितना हो गया a plus b which is one plus b is equal to कितना हो गया माइनस का वन। अब देखिए अगर आप इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन को तो आप हटा ही दीजिए, क्योंकि वन अगर आप मल्टीप्लाई करें या ना करें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, नंबर तो एज इट इज़ ही रहेगा। तो ये बचा कितना हमारे पास one square minus b square is equal to minus one, that is one minus b square is equal to minus one. Minus one इधर शिफ्ट कर देते हैं तो यहाँ पर ये हो गया प्लस वन और ये हो गया बी स्क्वायर, ठीक है। अब इसको सॉल्व करके देखिए, यहाँ पर बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई टू, तो अब हम बोल सकते हैं ना कि बी बी की वैल्यू है प्लस माइनस रूट टू, ये आंसर है बी का, ये आंसर आ गया, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि ए की वैल्यू तो हमारे पास एक ही आएगी that is one, but B की दो पॉसिबल वैल्यूज हो सकती हैं, प्लस और माइनस का रूट टू। और आप देखना कि लास्ट वाले जो केस में मैंने आपको बताया था ना क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के अंदर एक ही टर्म पूछा था, बी की वैल्यू नहीं पूछी थी, सिर्फ ए पूछा गया था। और मैंने आपको ये भी बताया था कि क्यों नहीं पूछा गया उसके अंदर। तो ये पार्ट क्लियर हो गया आपका। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव भी आपका क्लियर हो चुका है। अब हम पूरी एक्सरसाइज हमारी कंप्लीट हो चुकी है, Exercise 2C तो हमारी पूरी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन खत्म होने के बाद पूरी यहाँ पर ये Chapter 2 कंप्लीट हो चुका होगा और नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Chapter 3 को। तो I hope आपको ये पूरा लेक्चर क्लियर हो चुका है। So thank you very much for watching the video. अब हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।